हालो एब्रिवान वेलकम टू गोल्डी सेस्फफल किचन आज हम अंकुरिति मुंख से बनाएंगे एक नई रेसिपी और यह देखे हमने इसको पानी नीचे रखे न पतीले में ऐसे पतीले में पानी नीचे रखे और छलनी में रख दिया है अब हम इसको ढखे न एक से दो मि कितनी सारी चीज़े हैं ठेर सारी तो हमने लिए यहां पर एक कप अंकुरित मुंग जिसको मैंने हलका से स्टीम कर लिया है यह आधा कप मैंने पनीर के क्यूब लिये हैं एक प्याज को बारी काट लिया है वन-फोर्थ कप अनार है आधा खीरा लिया है एक छोटा टमाटर कर लिया है एक गाजर को ऐसे चौप कर लिया है थोड़े से बीटूट के लच्छे हैं आप देख सकते हैं कितने कलर हैं थोड़ा पोदीने की पत्तियों को काट लिया है नीबू डालने वाले हैं साधा नमक है काला नमक है टू पिंच ब्लैक पेपर पाउडर है और आधा चम चोगरा है और यह डाल देंगे गाजर इसको करेंगे मिक्स देखें कितनी सारी सबजियां है और यह प्रोटीन पैक सेलिड है फुल ओफ प्रोटीन पनीज है इसमें अंकुरित मूंग है आप यह खा लेंगे ना तो आपको बस जादा कुछ खाने की जुरत नहीं पेट इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है थोड़ा सा डालूँगी मैं इसमें लेमन का जूस यह भी आप अपनी इच्छा से कम जादा कर सकते हैं यह सीड गिर गया इसमें हटा देते हैं थोड़ी सी पुदीनी की पत्तियां धनिया भी आप यूज कर सकते हैं और अच्छे से मिक्स करते हैं टेस्ट करके देखते हैं और देखिए यह हमने सर्व कर दिये है अभी टूट हमने इस हाथ में नहीं मिलाई थी क्योंकि इससे पूरा कलर चेंज हो जाता है तो इसलिए बहुत बहुत यमी लगने वाला है आप बताएगा मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी थैंक यू सो मच फो वाचिंग मैं रेसिपी